हेलो फ्रेंड्स मैं नामिका मेरी किचिन में आप सरी का श्वागत हैं फ्रेंड्स आज में कैफिज और मोजलेला चीज की एश्टरफी माला पड़ाशा का यार करके आपको दिखाऊंगी इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही फ्रेश्टी रगता है तो फ्रेंड्स इस मज़ेदार रेश्टी को आप ज़रूर प्राइब कीजिए और मेरे सैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए कॉमेंट करना मिल्कुल मत पूलिएगा इससे हमें बता चले हमारी रेश्टी आपको कैसी लग नहीं है तो चलिए हम इ कर देंगे और तीन को अच्छे से गड़म होने देंगे तेल में हम डालेंगे आधा चमच जीरा जीरा को हम हलका सा चटगने देंगे जीरा उतना चटग चुका है अब हम इसमें डालेंगे वन फोट्स चमच हींग डालने के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज तो यहाँ पे हमने दो प्याज को एकदम बाड़ी बाड़ी काट रखा है क्योंकि श्टफिंग के लिए कभी भी लच्छेदार प्याज नहीं का अब हम इसमें डालेंगे बारिक कटी हुई हडी मिर्च को यहाँ पे हमने दो हडी मिर्च को बारिक-बारिक काट लिया है आप अपनी तीखा तैनुसार एक मिर्च और बढ़ा दी सकते हैं अब देख सकते हैं अपनी प्याज हल्की हल्की सॉफ्ट हो चुके है तो हमें प्याज को ब्राउन नहीं होने देना है हल्का साथ सॉफ्ट होने देना है जो की हो चुका है अब हम यहाँ पे डालेंगे कैफेज यानि कि पत्ता गोभी पत्ता गोभी को हमने बारिकी से काट आप देख सकते हैं या तो आप ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए या बाड़ी काटने आता हो तो काटिए लेकिन बिल्कुल बाड़ी कटा होना सहिए क्योंकि इस श्टफिंग के लिए कैवेज कभिर की बाड़ी बाड़ी रहना जरूरी है इसे हम क्याद के साथ अच्छे से भूनेंगे तो आपको पता होगा जब भी हम कैवेज की सब्दी बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं तो तेज फ्लेम पे ही से फ्राइ करते हैं तो हमें बडावर चलाते हुए इसे शॉप्ट होने कभूनना है अब देख सकते हैं हमने वह भी को चलाते हुए दो इनसक भू कर लेंगे और इसमें मशाला एड़ करेंगे तो यहां पे हम एक चमस धनिया पौडर डालेंगे एक चमस लाल मीट पौडर डालेंगे तो आपको तीखा पसंद है मेर्सी मादला जादा कर देजिए अगर मेडियम में खाना है तो यह परफिक्ट माफ है हम वान फोट चमस इस तो यह श्टफिंग है नमक अच्छे से बराबर मादला में होनी चाहिए यही तो पराथे का टेस्ट भी गर जाता है मसाला को हम मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट कर इसे पकाएंगे आप देख सकते हैं कैफेच को हमने भून के अच्छे से सॉफ्ट कर लिया है लेकिन इसमें बिल्कुल पानी नहीं है अब थोड़ा बहुत मॉस्चर है उसको शुखने के लिए हम क्या करेंगे इसमें दो से तीन चमस बेसन डालेंगे इस चने का आटा है इसे बेसन कहते है इसमें का इंग्लिश में से ग्राम फ्लोड भी करते हैं तो आप समझ के डाल दीजिएगा आपको ज़रूरत पड़े तो तीन चमस भी कर दीजिए और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे बेसन डालने के बाद ही हमें दो मिनट कर पका लेना है बेसन कच्छा नहीं रहना से ह तो चलिए हम यहां पर एक चमस और बेसन डाल लेते हैं इसे हमें इस्टरफ करने में आटा में दीकत नहीं आती है इसका मुक्स्टर जो है वो बेसन अफ्जॉर्ब कर लेता है और बेसन कभूना हुआ श्वास भी बढ़ियां आता है तो हम बेसन डालने के बाद इसे दो म इनर तक अच्छे से मेडिया फ्रेम पे फून लेंगे जब तक अपनी फिलिंग ठंडी हो रही है तब तक हम आटा गुद लेते हैं आटा हमने यहां पे अढ़ा इसोग्राम लिया है इसे हम एक ट्रे में ले लेंगे यहां का आटा नॉर्मल आटा है जिससे हम जपाती बन अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल अज़ा कर दे दो ऑख कुरिए जोड़ी है जह दो की तो जैसे हम रोटी या चपाती का आठा लगाते हैं वैसे ही हम आठा लगाएंगे थोड़ा थोड़ा हमें पानी डालना है और एक एस्मुथ डो तयार करना है आप देख सकते हैं हमने आठी को अच्छे से मसल मसल की और एक लोचदार डो तयार किया है लोचदार यानि कि हम ऐसे मुठी बांद के इसको जितना मसलेंगे उतना ही बढ़िया डो तयार होता है पराठे के लिए यह प्रोसिश बहुत जरूरी है अपने आठी में लोच रहेगा तो पराठा फैलाने में बिलकुल दिक्कत नहीं आएगी यानि कि ऐसा लोच तयार करने में हमें 5-6 मिनट लगता है उठी से ब्रेश करकर के हमने इसे अच्छे से आठा लगा लिया है अब जब तक अपना आठा से ठोड़ा है तब तक चलिए हम फिलिंग में मोजलेला चीज ग्रेट कर लिए रहे हैं अपनी फिलिंग ठंडी हो चुकी है चलिए हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो आप एक पर फिर से देख लिए बिलकुल यह शुखा शुखा अपनी फ टेश्टी लेकता है इसका जायका आप भुलाने ही पाएंगे तो हमने यहां पे मोज़ेला चीज ग्रेट कर लिया है अब ही हम अधे ही फिलिंग में चीज को मिक्स करेंगे दो पराथा बनाने के बाद आधे में फिर से इससे क्या होगा अपना मुझ्रेला इधर बाहर नहीं पिक लेगा जब हम पड़ाठे तयार करेंगे उसमें जाके यह अपना पिखलना सुड़ू होगा तो चलिए हम पड़ाठा तयार करते हैं कि हम डू को लेड़ेंगे और इसले से हमें छोटा सा लॉइ लेगे यानि कि आपको जितना वड़ा पड़ाठा बनाना है उतना वड़ा लोई ले-लेद़ ले अच्छे से मैस्ते हुए गोल करना है फिर हम इसे सुखे आटे में थोड़ा सा डर्ष्ट करेंगे अब चलिए हम इसे बेल लेते हैं हमने एक रोटी बनाने वाला बेलन चौकी ले लिया है उस पे लोई रखेंगे और इसकी पूरी तयार कर लेंगे हमने इसे एक छोटी ची डोटी के बड़ावर इसे बना लेना है अब हम इसमें श्टाफिंग डालेंगे तो यहां पे हमने जो मुझरेला चीज मिक्स किया था कैवेज में उसको अच्छे से भड़ेंगे हरपूर मात्रा में हम फिलिंग डालेंगे तब ही यह पराठा जो होगा मजेदार होगा हमने फिलिंग डाल लिया हाथ से हम हखका सा ऐसे बीज में ब्रेस कर लेंगे और ऐसे रोटी को चुननट बनाते हुए लोई तयार करेंगे यह तो बहुत आसानी से होता है आप सब के काट के निकालेंगे दुसरे लोई में यूज कर लेंगे अब हम इसे हथेली से अच्छे से प्रेस करेंगे और फिर शुखें आटे में ऐसे डस्ट करते हुए इसका पराठा बेल लेंगे तो सबसे पहले हम हाथ से ही इसे थोड़ा सा फैला देंगे आप देख सकते हैं अपनी पराठा इतना वड़ा फैल चुका है अब हम इस बेलर की मदद से हलकी हाथों से इसे खुमाते हुए एक पतला सा पराठा तयार कर लेंगे ये बहुत असानी से सारे काम हो जाते हैं पराठा बनाना कोई बड़ी बात नहीं है थोड़ी थोड़ी आप साउदानी बढ़ती है आपके घर में भी पराठा बहुत बढ़ियां तयार होगा और ये कैभेज मोजरेला चीज का पराठा तो आप बच्चों को बना के देंगे आपको बार बार वो बोलेंगे हमें ऐसे ही पराठे नाथ्ते में बना के दो तो अपनी पराठा का से तैयार हो गया है चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं गैस पे हमने एक लोही का तावा गरम कर रखा है उस पे हम अपना धीरे से ऐसे पराठा चोड़ देंगे और एक साइट से हम इसे एक शेडेल मीनट तक मेडियम फ्लेम पे सेंख लेंगे उसमें एक हलकी सी चित्ती जैसे अब जाती है फिर हम आपको दिखाते हैं आप हम इसे दीरे से फिरीप कर लेंगे तो आप देख सकते हैं एक साइड से हलकी हलकी चित्ती आई है 앞 वहम इस एक ह yönष्या ले आए और दोसरे साइड से ओड़ा सा इससे कडारा डार अनका तो अपनी दूसरे साइड से भी देख लीदे पड़ाटे से चुकी है अब हम इसमें तेल लगाएंगे तो यहां पे आप बर्टर धी कुछ भी लगा सकते हैं यहां पे हम एक चमच पे लिए हैं तेल को हम चारो तरफ है लाते हुए ऐसे डालेंगे आप देख सकते हैं तेल भड़पूर मात्रा में डालने से पड़ाथे करारे दार होते हैं अब हम एक इस पेज़गा की मतब से इसे प्लीज करेंगे और दूसरे साइड भी हम भड़पूर मात्रा में तेल लगाएंगे आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया अपनी पराथा खुली है कैवेज और मोजरेला चीज का तो हम उलट पलटके दोनों शाइड से इसे अच्छे से सीख लेंगे यह बहुत ही आसानी से और बहुत ही टेश्टी बनने वाली रेश्पी है इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए गा तो अपनी पराथे कराड़ेदार सीख चुगी है दोनों शाइड से सीखे हैं आप ध्यां से देख लीजिए आप हम इस पेश्ड़ा की मदद से इसे एक प् हम सीख लेंगे हम देख सकते हैं भी पराथे की पढ़ियां फुल रही है तो यहां पे हमने प्लट प्लट की दूसरा पराथा भी बना लिया है चलिए हम इसे भी प्लेट में निकाल लेते हैं और ऐसे ही हम बाकी सभी पराथे बना लेंगे पराथे में तेर कभी भी आप डालें भड़पूर मातरा में डालें और पराड़े दार से कि बहुत मज़ा आता है यह पराथा खाने में बड़े तो पसंद करेंगे ही बच्चे भी भूट के खाते हैं ऐसे पराथे तो यह भी पराथा अपना अच्छे से पूल चुका है दोनों शड़शे करारे हो चुकी है इसे भी हम इसी प्रेट में निकाल लेंगे तो यहां पे हमने तीन पराथे बना लिये चलिए हम बाक अपने देख लिया पत्ते गोभी की पराथा बनाना कितना आशान है और खाने में तो यह लगता ही है तो इसे आप भी ट्राइब कीजिए और मेरी चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए प्रेवाद